हमारे यहाँ सनातन धर्म नाम की एक चीज़ है। सनातन मतलब शाश्वत, समय से परे। धर्म का मतलब हिंदू आदि धर्म नहीं, बल्कि नियम होता है। तो वो जीवन को चलाने वाले शाश्वत नियमों की बात कर रहे थे और ये कि हम उनके साथ कैसे तालमेल बना सकते हैं। फिलहाल चाहे आप स्कूल गए हों या ना गए हों, आप एक महान वैज्ञानिक हों या ना हों, फिर भी
Right now,
आप इस धरती के सभी भौतिक नियमों का पालन कर रहे हैं, हाँ या ना? वरना आप यहाँ बैठकर जिंदा नहीं रह सकते। तो इसी तरह से अलग प्रकार के नियम हैं जिनकी प्रकृति भौतिक नहीं है, जो आपके भीतर जीवन की प्रक्रिया को चलाते हैं। तो उन्होंने इन चीजों को पहचाना और कहा,
these are the laws which govern one's life
इन नियमों से हमारा जीवन चलता है। लेकिन कुछ समय के बाद वो उत्साह से भरपूर इंसान जो पीढ़ी दर पीढ़ी पैदा हुए, इसमें अपनी चीजें जोड़ते चले गए।
according to the necessity of the day.
उस समय के हिसाब से या अपने स्वार्थों के हिसाब से अलग-अलग तरीकों से ऐसा हुआ और लोगों ने कई चीजें जोड़ी। लेकिन मूल रूप से सनातन धर्म बस यही है। उन्होंने इन चीजों को पहचाना कि एक इंसान स्थिर नहीं रह सकता, चाहे वो कुछ भी कर ले। इंसान स्थिर नहीं रह सकता क्योंकि उसमें अपनी मौजूदा स्थिति से कुछ ज्यादा बनने की गहरी इच्छा है। आप इसे रोक नहीं सकते। आप उसे चाहे जो फिलॉसफी सिखाइए, आप इसे रोक नहीं सकते। वो जो भी है, वो अपनी मौजूदा स्थिति से कुछ ज्यादा बनना चाहता है। अगर वो थोड़ा ज्यादा हो जाए तो वो कुछ ज्यादा खोजेगा और फिर कुछ और ज्यादा। तो अगर आप इस पर ध्यान दें तो हर इंसान अचेतन रूप से असीम विस्तार की इच्छा रखता है। तो हर इंसान अचेतन तरीके से असीम प्रकृति या अनंत संभावना की खोज कर रहा है। या दूसरे शब्दों में कहें तो हर इंसान को जानबूझकर या अनजाने में सीमाओं से एलर्जी है। जब आप उसके अस्तित्व को खतरे में डालते हैं तो उसकी आत्मसुरक्षा की सहज भावना उसके लिए आत्मरक्षा की दीवारें खड़ी कर देंगी। किसी बाहरी खतरे के ना होने पर आत्मरक्षा की उन्हीं दीवारों को वो तुरंत ही आत्मकैद की दीवारों की तरह अनुभव करने लगता है।
तो उन्होंने इसे पहचाना और कहा, हर इंसान असीम की चाहत रखता है। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी चाहिए, जैसे ही एक बच्चे में ठीक ठाक जागरूकता आ जाती है, सबसे पहली चीज़ जो आप उसके दिमाग में डालते हैं वो ये है कि उसका जीवन मुक्ति के बारे में है। बाकी सभी चीज़ें दूसरे नंबर पर हैं, क्योंकि आप वाकई सिर्फ़ एक इच्छा रखते हैं, असीम विस्तार की इच्छा। आपके अंदर कुछ ऐसा है जिसे सीमाएँ पसंद नहीं हैं। तो आपको उस दिशा में बढ़ने के लिए क्या करना चाहिए? उन्होंने सरल नियम स्थापित किए।
Rules.
अगर आप ये ये और ये करेंगे तो आप स्वाभाविक रूप से उसी दिशा में जाएँगे। आप इसे धर्म नहीं कह सकते, ठीक है? क्योंकि ये ऐसी जगह है जहाँ आपको आज़ादी दी गई है कि आप अपना खुद का ईश्वर बना सकते हैं।